आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
सांसद प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल ने ब्लैक फंगस के मामले को लेकर एसएन मेडिकल कॉलेज का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने तीसरी लहर के आने की संभावना को देखते हुए तैयारियों पर भी चर्चा की।
सांसद प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल ने एसएन मेडिकल कॉलेज जाकर प्राचार्य डॉक्टर संजय काला के साथ ब्लैक फंगस वार्ड का दौरा किया। मरीजों से मिलकर जानकारी प्राप्त की। प्रतिदिन ब्लैक फंगस मरीजों का ऑपरेशन चल रहा है। मरीज ठीक होकर घर जा रहे हैं। मरीजों एवं परिवारजनों ने चिकित्सकों एवं पैरामेडिकल स्टाफ की मेहनत की प्रशंसा की। वार्ड में एसी एवं कूलर न होने के कारण मरीजों एवं परिवारजनों ने चिंता व्यक्त की थी। तापमान भी इस समय बढ़ा हुआ है। शीघ्र ही वहाँ कूलर और एसी तथा वाटर कूलर उपलब्ध करा दिया जाएगा। नाक, कान, गला विभाग अध्यक्ष डॉक्टर अखिल प्रताप सिंह ने बताया कि सोमवार को एक ब्लैक फंगस का ऑपरेशन लगभग आठ घंटों तक चलेगा। मरीज से मिलकर सांसद प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल ने उसकी हौसला अफजाई की। पारस हॉस्पिटल के मरीज जो कोरोना पॉजिटिव हैं, उनकी इच्छा अनुसार एसएन मेडिकल कॉलेज में शिफ्ट किए जाएँगे। उनके वार्ड में भी जाकर व्यवस्थाओं का जायजा लिया। निरीक्षण के दौरान डॉक्टर संजय काला, ईएनटी के head of the department Akhil Pratap Singh, orthopaedic के head doctor CP Pal, doctor Saloni Singh Baghel, doctor Rajneesh, ward sister Rita, sister Nisha, ward incharge Mukesh Gautam भी इस दौरान उपस्थित रहे। सी न्यूज के लिए लक्ष्मीराज सिंह की रिपोर्ट।